छत्तीस वर्ष में कान्हा ब्याह रचाते हैं, बारह वर्ष ब्रह्मचर्य को और तपाते हैं, गर्भ यज्ञ कर दोनों पुनः मुस्काते हैं, प्रद्युम्न सा वीर पुरुष जो पाते हैं, दुनिया जिसको माखन चोर बताती है, चोरी जारी के आरोप लगाती है, महाभारत में उनका जीवन उत्तम है, इसीलिए वह ऋषियों में सर्वोत्तम है, ऋषि व्यास इन्हें ब्रह्मचारी बतलाते हैं, इसीलिए वह योगेश्वर कहलाते हैं, इसीलिए वह योगेश्वर कहलाते हैं। तुम छलिया बोलो योगी बतलाता हूँ, तुम छलिया बोलो योगी बतलाता हूँ, इसीलिए ब्रह्मचर्य के गीत में गाता हूँ, इसीलिए ब्रह्मचर्य के गीत में गाता हूँ। कुछ लोग सोचते हैं दोस्तों जिनकी शादी नहीं होती वो ब्रह्मचारी हैं। तो आइए मेरा जवाब सुनिएगा, आपके दिल को तसल्ली मिलेगी, आपको ऐसी खुशी होगी। ये कविता विश्व में पहली बार मेरी कलम से निकली है। रंडुओं को ब्रह्मचारी नहीं कहा करते, जो बिन लोग आई के रहा नहीं करते। ब्रह्मचारी ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाते हैं, सुबह सुबह बैठक और दंड लगाते हैं, प्राण खींच वायु को वो भर लेते हैं, प्राणों को मुट्ठी में फिर कर लेते हैं, संध्योपासना करते हवन किया करते, शीश झुकाकर वृद्धों को नमन किया करते, भीष्म प्रतिज्ञा का प्रण सर धर लेते हैं, देख नारी आंखें नीची कर लेते हैं, देख आंखें नी, देख नारी आंखें नीची कर लेते हैं। भीष्म प्रतिज्ञा सबको याद दिलाता हूँ, भीष्म प्रतिज्ञा सबको याद दिलाता हूँ, इसीलिए ब्रह्मचर्य के गीत में गाता हूँ, इसीलिए ब्रह्मचर्य के गीत में गाता हूँ। सुनिएगा दोस्तों आगे। ब्रह्मचारी जो करते वो तुम किया करो, कट्टरता से ब्रह्मचर्य रक्षा किया करो। यदि कोई लड़की सपनों में आती है, धीरे धीरे दिल का चैन चुराती है, सुख का ध्यान नहीं जिंदगी का मतला है, जिस्म नहीं सुंदर गंदगी का पुतला है। और एक स्त्री में कितनी खूबसूरती हो सकती है दोस्तों, सुनिएगा। एक स्त्री का शरीर केवल गंदगी का पुतला है, पुरुष का भी गंदगी का पुतला। सुनिएगा। यदि कोई लड़की सपनों में आती है, धीरे धीरे दिल का चैन चुराती है, सुख का ध्यान नहीं जिंदगी का मतला है, जिस्म नहीं सुंदर गंदगी का पुतला है, बाजू बाजू से पसीने की बू आती है, नासिका से नाक टपक फिर जाती है, उसकी आंखें की चढ़ जाली लगती है, कर्णवती कानों से पीव टपकती है, जिह्वा से गिरती एक खाक की धारा है, होठों में गंदगी का जड़ा किनारा है, होठों में गंदगी का जड़ा किनारा है, पता नहीं ये गंदगी किसको भाती है, पता नहीं ये गंदगी किसको भाती है।
सोचते ही मुझे वमन क्रिया हो जाती है, सोचते ही मुझे वमन क्रिया हो जाती है।
है। उसकी यादों में यह चित्र बनाता हूँ, इसीलिए ब्रह्मचर्य के गीत में गाता हूँ, इसीलिए ब्रह्मचर्य के गीत में गाता हूँ। आप देखिए एक आचार्य चाणक्य की घटना घटती है मित्रों। आचार्य चाणक्य अपनी प्रेमिका से मिलते हैं, उसकी प्रेमिका दौड़ते हुए आती है, तो आचार्य चाणक्य कहते हैं मर गए विष्णुगुप्त तुम्हारा, ये जो पैदा हुआ है ये चाणक्य है, खंड ब्रह्मचारी चाणक्य। सुनिएगा, उसे मैंने कविताओं में पिरोया। वीर्य रक्षा की अग्नि को वो आग दिया, कौटिल्य ने हंस के प्रेम का त्याग दिया, प्रेम नहीं कुछ होता राष्ट्र बड़ा है ये, मर गया विष्णु गुप्त चाणक्य खड़ा है ये। जो ब्रह्मचारी होते राजा होते हैं, आग बबूला ताजा ताजा होते हैं, ब्रह्मचारी काशी में सिंह दहाड़ गया, एक अकेला ही ध्वज वैदिक गाड़ गया, अखंड किया था भारत को ब्रह्मचारी ने।
शंकर को ललकार दिया एक नारी ने, शंकर को ललकार दिया एक नारी ने। भगत सिंह ब्रह्मचारी ने बम फोड़ दिया, दयानंद ने रथ का घोड़ा रोक दिया। दो वनवासी लाखों से भिड़ जाते हैं, रावण की छाती में जा चढ़ जाते हैं, रावण की छाती में जा चढ़ जाते हैं। दुर्योधन आंखों में जब चढ़ जाता है, गदा उठा फिर भीम आगे बढ़ जाता है। महाभारत में पांचों जब अड़ जाते हैं, लाखों के ऊपर भारी पड़ जाते हैं, लाखों के ऊपर भारी पड़ जाते हैं। बंदा मुगलों को खड़ी चुनौती देता था, शेखर मस्तक पर पिस्टल रख लेता था, अपनी मूछों को ताव तिवारी देता था, अंग्रेजों के प्राण हरण कर लेता था, मुगलों के ख्वाबों में राणा आता था, अकबर का कच्छा गीला हो जाता था, अकबर का कच्छा गीला हो जाता था। लेखराम लाखों को वापस लाते हैं, श्रद्धानंद छाती में गोलियां खाते हैं। चार कील गड़ते यीशु मर जाता है, चार कील गड़ते यीशु मर जाता है, सरसैया में भीष्म मौज मनाता है, सरसैया में भीष्म मौज मनाता है। प्राण खींचे आग हाथी आगे बढ़ जाता है, राम मूर्ति के ऊपर चढ़ जाता है। कमसीन उमर प्रेम दत्त मत वाला था, जज के ऊपर जूता गया उछाला था। अंग्रेजों व मुगलों पे जो भारी थे, धर्म धुरंधर सारे ही ब्रह्मचारी थे, धर्म धुरंधर सारे ही ब्रह्मचारी थे। अपने शब्दों से मैं अग्नि सुलगाता हूँ, इसीलिए ब्रह्मचर्य के गीत में गाता हूँ, इसीलिए ब्रह्मचर्य के गीत में गाता हूँ। मीडिया से पूछूंगा पत्रकारों से, संसद में बैठे कपटी मक्कारों से, अर्धनग्न वस्त्रों का प्रचलन बंद करो, कामयुक्त चित्रों का प्रचलन बंद करो। यूनिवर्सिटियों से पूछूं स्कूलों से, फोन भरा पड़ा है हिलते कूलों से, फोन भरा है पूरा हिलते कूलों से। चौड़ी खात छाती कर करके जो तनते हैं, चलचित्रों में बुद्धिजीवी बनते हैं। देश में जो मरता है उन्हें अपमान मिला, वेश्याओं को संसद में सम्मान मिला, वेश्याओं को संसद में सम्मान मिला। सीता सी नारी दुत्कारी जाती है, सीता सी नारी दुत्कारी जाती है, कुल्टाएं हीरोइन पुकारी जाती हैं, कुल्टाएं हीरोइन पुकारी जाती हैं। आर्य सत्य लिखते हैं सत्य बताता हूँ, इसीलिए ब्रह्मचर्य के गीत में गाता हूँ, इसीलिए ब्रह्मचर्य के गीत में गाता हूँ, इसीलिए ब्रह्मचर्य के गीत में गाता हूँ।